Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, एग्जाम ऑर्बिट की तरफ से आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, दो दिन फीवर होने के कारण आप सभी की करंट अफेयर की क्लास नहीं हो पाई, लेकिन जो वीकली करंट अफेयर रहेगा उसमें हम कवर कर लेंगे। तो आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं 26 जनवरी से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आप सभी को देना है कमेंट्स बॉक्स में। किस देश के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि होंगे? ब्राजील, ब्रिटेन, फ्रांस या फिर मिस्र? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में और जिनको आंसर पता है वो लिखेंगे कमेंट्स बॉक्स में। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। ऑपरेशन अलर्ट अभ्यास किसने शुरू किया है? तो फ्रेंड्स, ऑपरेशन अलर्ट अभ्यास जो है ये समय सुर्खियों में बना हुआ है और इसे शुरू किया है बीएसएफ ने। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो बीएसएफ है ये भारत की किसके साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा की सुरक्षा करते हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे पाकिस्तान। पाकिस्तान के अलावा आपको याद रखना है यहाँ पर आप देखेंगे बांग्लादेश। बांग्लादेश से जो भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है इसकी सुरक्षा कौन सा फोर्स करता है? तो बीएसएफ के द्वारा की जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर आप देखेंगे ये है गुजरात और ये है राजस्थान। यहीं पर बीएसएफ के द्वारा ऑपरेशन अलर्ट चलाया जा रहा है जो कि इस समय सुर्खियों में बना हुआ है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि पाकिस्तान से जो भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है इसे किस नाम से जानते हैं? तो इसे रेड क्लिफ लाइन के नाम से जाना जाता है। अब आपको कमेंट्स करके बताना है कि जो भारत की चाइना के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है इसकी सुरक्षा कौन करता है। डिस्कस कर लेते हैं ऑपरेशन अलर्ट के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ ने आगामी गणतंत्र दिवस समारोह के मद्देनजर गुजरात के कच्छ जिले और राजस्थान के बाड़मेर में भारत पाकिस्तान सीमा पर सुरक्षा बढ़ाने के लिए ऑपरेशन अलर्ट अभ्यास शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स, इसकी जो शुरुआत है वो 21 जनवरी से की गई थी और ये चलेगा 28 जनवरी 2023 तक। आपको याद रखना है कि ये कौन चलाता है, तो ये चलाता है बीएसएफ। सुरक्षा बढ़ाने के लिए रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण सर क्रीक और हरामी नाला दलदली क्षेत्र में बीएसएफ सैनिकों को तैनात करने के लिए पहली बार कंक्रीट के स्थायी लंबवत बंकर बनाए जा रहे हैं। अब ये जो दोनों क्षेत्र हैं ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम इनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जानेंगे सर क्रीक के बारे में कि ये किस राज्य में है। इसका मूल नाम है बाणगंगा, जिसे एक ब्रिटिश प्रतिनिधि सर क्रीक के नाम पर रखा गया है। यह क्षेत्र कच्छ यानी कि दलदली भूमि के रण में भारत और पाकिस्तान के बीच विवादित पानी की छियानवे किलोमीटर लंबी पट्टी है। यानी कि जो सर क्रीक विवाद है ये किन दो देशों के बीच है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच है। यह अरब सागर में खुलती है और पाकिस्तान के सिंध प्रांत प्रांत से गुजरात के कच्छ क्षेत्र को विभाजित करती है। जैसा कि आप सभी इस मैप के माध्यम से भी समझ सकते हैं फ्रेंड्स, ये है गुजरात वाला एरिया और ये जो रेड लाइन आप देख रहे हैं इसे ही हम कहते हैं क्या, सर क्रीक के नाम से इसे जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा था रामनी नल्ला। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो है ये सर क्रीक क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है और यह क्षेत्र 22 किलोमीटर लंबा और लगभग 8 किलोमीटर चौड़ा दलदली इलाका है जो ज़्यादातर समय नौगम्य रहता है। यहाँ मैप में आप सभी समझ सकते हैं इसकी लोकेशन, यह है पाकिस्तान और यहाँ पर है गुजरात, और यहीं पर आपको पाकिस्तान और गुजरात की सीमा पर ये एरिया आपको देखने को मिलेगा। तो लोकेशन याद रखेंगे तो ईजिली आप सभी को याद हो जाएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं बीएसएफ के बारे में, यानी कि सीमा सुरक्षा बल के बारे में। तो फ्रेंड्स बीएसएफ की जो स्थापना है वो 1965 में की गई थी। बीएसएफ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। उसके वर्तमान में महानिदेशक हैं पंकज कुमार सिंह। बीएसएफ किस सीमा की सुरक्षा करता है? तो जैसा कि अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश की सीमा पर। यह गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत भारत के साथ केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में से एक है। फ्रेंड्स अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को जो क्लास का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। इस क्लास की पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर। अगला सवाल है कि खबरों में रहा मोईदम्स शाही परिवार का कब्रिस्तान किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये आता है असम राज्य में और ये इस समय सुर्खियों में है। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले आप सभी इसे पिक में देख लीजिए, ये कुछ इस प्रकार का दिखता है और ये किस राज्य में है? असम में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बावन विरासत स्थलों में से संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी कि यूनेस्को में विश्व विरासत स्थल के लिए देश के एकमात्र नामांकन के रूप में असम के पिरामिड का चयन किया गया है। कहाँ पर है? असम में। और ये एकमात्र नामांकन के रूप में शामिल होगा यूनेस्को में भारत का। असम के याद रखेंगे चराईदेव जिले में अहोम युग का मोईदम्स यानी कि शाही परिवार का कब्रिस्तान यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता के लिए भारत का एकमात्र नामांकन होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है ये।
आगे डिस्कस कर लेते हैं इसी के बारे में। तो देखिए, चराईदेव में अहोम राजवंश के मोईदम्स को पहली बार अप्रैल 2014 में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था। मोईदम्स को सांस्कृतिक स्थलों की श्रेणी में नामांकित किया जाएगा और ये पहला स्थान होगा भारत का। भारत में वर्तमान में 40 विश्व धरोहर स्थल हैं, जिनमें से 32 सांस्कृतिक स्थल हैं, सात प्राकृतिक हैं और एक मिश्रित स्थल है। मिश्रित कौन सा है तो आप सभी जानते हैं कंचनजंगा, जो कि कहाँ पर आता है? सिक्किम में। वर्तमान में पूर्वोत्तर में असम का Kaziranga national park, Manas national park सात प्राकृतिक स्थलों में शामिल है, जबकि सांस्कृतिक विरासत की श्रेणी में कोई भी विरासत स्थल नहीं शामिल है। किसका? असम का। आगे डिस्कस कर लेते हैं, आप सभी को याद होगा कुछ समय पहले बताया भी था कि बड़नगर शहर गुजरात, सूर्य मंदिर मोढेरा गुजरात, रॉक कट मूर्तियां उनाकोटी त्रिपुरा, इन तीनों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। तो याद रखेंगे ये तीन स्थान भी महत्वपूर्ण हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं यूनेस्को से संबंधित प्रश्न। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस में। पेरिस किस नदी के किनारे आता है? सीन नदी। यूनेस्को की स्थापना कब की गई थी? 1945 में। यूनेस्को के वर्तमान में महानिदेशक कौन है? तो इनका नाम है ऑड्रे अजोले। विश्व धरोहर दिवस कब मनाते हैं? तो 18 अप्रैल को मनाया जाता है। मैप में आप सभी असम की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है असम। असम किससे दो बार अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो बांग्लादेश के साथ दो बार अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है असम। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि किस देश के उपराष्ट्रपति जिनका नाम है बदरा अली जॉब का भारत में निधन हो गया है? तो फ्रेंड्स, बदरा अली जॉब ये थे गाम्बिया के उपराष्ट्रपति जिनका हाल ही में कहाँ पर निधन हो गया है? तो भारत में हो गया है। गाम्बिया के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि गाम्बिया की राजधानी बंजुल है। गाम्बिया के वर्तमान में प्रेसिडेंट एडमा बेरो हैं और यहाँ की मुद्रा को कहते हैं गाम्बियन डलासी। लोकेशन डिस्कस करेंगे तो ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक छोटा सा देश है। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं गाम्बिया को, और यहाँ पर गाम्बिया मैप में भी आप सभी इसकी लोकेशन देख सकते हैं। कहाँ पर आता है? अफ्रीका महाद्वीप में। अगला सवाल है कि तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया? तो देखिए, तेरहवां जो राष्ट्रीय मतदाता दिवस है ना, ये 25 जनवरी को मनाया गया। कब? 25 जनवरी को। इसकी थीम यानी कि इसका जो विषय है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसका विषय है nothing like voting, I vote for sure. ये इसका विषय याद रखेंगे आप सभी 2023 का।
डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि निर्वाचन आयोग के बारे में। तो भारत निर्वाचन आयोग, जिसे चुनाव आयोग के नाम से भी जाना जाता है, एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है जो भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रिया का संचालन करता है। यह देश में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभा और उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति के चुनावों का संचालन भी करता है। किस संविधान संशोधन के तहत मतदान की उम्र को 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ नवासी में। भारत निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 में। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। अनुच्छेद 324 का संबंध किससे है? चुनाव आयोग से है। भारतीय संविधान के भाग 15 में अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक निर्वाचन की व्याख्या की गई है। निर्वाचन आयोग का जो सचिवालय है वो नई दिल्ली में है और मुख्य निर्वाचन अधिकारी आईएएस रैंक का अधिकारी होता है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है तथा चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करता है। इनका जो कार्यकाल होता है वो छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो। वर्तमान में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त है और दो निर्वाचन आयुक्त होते हैं। तो ये थी निर्वाचन आयोग के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। अगला सवाल डिस्कस करेंगे कि पहला इंडिया स्टेक डेवलपर सम्मेलन कहाँ पर हुआ है। तो फ्रेंड्स, इसका जो आयोजन है ना वो किया गया है नई दिल्ली में। कहाँ पर हुआ है तो याद रखेंगे ये नई दिल्ली में हुआ है। वहीं बात की जाए इस सम्मेलन की तो देखिए दुनिया भर में भारत के डिजिटल सामानों को व्यापक रूप से अपनाने को सुनिश्चित करने के तरीकों और साधनों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए पहला भारत स्टेक डेवलपर्स सम्मेलन आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पहली बार 4 फरवरी से 14 फरवरी तक सरस मेला 2023 की मेजबानी कौन करने वाला है? तो जो सरस मेला 2023 है इसकी मेजबानी करेगा जम्मू कश्मीर। कब से कब तक ये आयोजित होगा? तो 4 फरवरी से लेकर 14 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। मेले में देश भर के कारीगर और महिला स्वयं सहायता समूह अपने शिल्प, हथकरघा और खाद्य पदार्थों का प्रदर्शन करेंगे। यह ग्रामीण विकास मंत्रालय के मार्गदर्शन में आयोजित किया जाता है। यह मेला राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के हिस्से के रूप में केंद्र राज्य सरकार द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जाता है, जिसमें देश भर के उद्यमी इसमें भाग लेते हैं। हैरत उत्सव और ट्यूलिप फेस्टिवल का आयोजन भी कहाँ पर होता है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे जम्मू कश्मीर में। पोइला पोईशाख ये जो उत्सव है ये पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। पहली बार जनजातीय शीतकालीन उत्सव की मेजबानी किसने की थी? तो ये भी जम्मू कश्मीर के द्वारा ही की गई थी। मैप में आप सभी जम्मू कश्मीर की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है जम्मू कश्मीर।
आगे डिस्कस कर लेते हैं तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश कब बना था? 31 अक्टूबर 2019। राजधानी, दो राजधानियां हैं, जम्मू शीतकालीन है जबकि श्रीनगर ग्रीष्मकालीन राजधानी है। वर्तमान में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा है। अगला सवाल है कि किस देश के शटलर कुनलावुट विटिडसर्न ने इंडियन ओपन बैडमिंटन में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है? तो फ्रेंड्स इनका संबंध है थाईलैंड से। ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये थाईलैंड के रहने वाले हैं। वहीं महिलाओं में अगर आपसे पूछ ले तो महिलाओं में याद रखेंगे कोरियाई सनसनी ने यह खिताब जीता है। और जो फाइनल हुआ था ये कहाँ पर खेला गया है? तो के डी जादव इंडोर स्टेडियम, ये कहाँ पर है? तो याद रखेंगे ये नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने असाधारण बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिए हैं? तो फ्रेंड्स 11 बच्चों को सम्मानित किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। अब डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो समारोह हुआ था जहाँ पर पुरस्कार दिए गए, यहीं पर स्मृति ईरानी ने समारोह के दौरान बाल वीर पर एक किताब जिसका नाम है यंग हीरोज ऑफ इंडिया का भी विमोचन किया, जिन्होंने भारत के राष्ट्रपति को पहली प्रति भेंट भी की। यानी कि इसकी जो पहली प्रति थी वो कैसे दी गई? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को। आगे डिस्कस कर लेते हैं प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। तो देखिए हर साल भारत सरकार 5 से 18 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों की असाधारण उपलब्धि के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान करती है। बच्चों को छह श्रेणियों में यह पुरस्कार दिए जाते हैं। प्रत्येक पुरस्कार विजेता को एक पदक और कितने रुपए दिए जाते हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे कितने रुपए इनको दिए, तो 1 लाख नगद पुरस्कार बच्चों को दिया जाता है। आगे डिस्कस करेंगे। अगला सवाल है कि शंघाई सहयोग संगठन फिल्म उत्सव का आयोजन कहाँ होगा? तो फ्रेंड्स ये जो उत्सव है ना ये मनाया जाएगा मुंबई में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो एससीओ है, एससीओ की 2023 के लिए अध्यक्षता कौन कर रहा है? तो भारत कर रहा है। 2023 की मेज़बानी कौन कर रहा है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे भारत कर रहा है। और इसका जो फिल्म उत्सव होगा ये कहाँ पर होगा? तो मुंबई महाराष्ट्र में होगा। इसका जो आयोजन है वो 27 जनवरी से 31 जनवरी 2023 तक किया जाएगा। विकास निगम के माध्यम से सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा यह आयोजन होने वाला है। आगे डिस्कस कर लेते हैं एससीओ के बारे में। तो एससीओ के बारे में कुछ बेसिक पॉइंट हैं जो आप सभी याद रखेंगे। एससीओ बहुपक्षीय संगठन है जिसकी स्थापना 15 जून 2001 में हुई थी। मुख्यालय बीजिंग चीन में है। सदस्य देश इसके 8 हैं जिसमें शामिल है China, Bharat, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। तीन इसके पर्यवेक्षक देश हैं जिसमें आता है बेलारूस, ईरान और मंगोलिया।
मैप में भी आप सभी आठ सदस्य देशों की लोकेशन देख सकते हैं। अगला सवाल है कि भारतीय नौसेना द्वारा किस महासागर में ट्रोपेक्स नामक समुद्री अभ्यास आयोजित किया जा रहा है? तो फ्रेंड्स, ये जो भारतीय नौसेना है यानी कि इंडियन नेवी द्वारा ये जो अभ्यास है वो हिंद महासागर में किया जा रहा है। I hope आप सभी जानते होंगे, ये जो नीचे वाला एरिया है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हिंद महासागर, यह है हमारा प्यारा भारत और यहीं पर यह अभ्यास किया जा रहा है किसके द्वारा? तो इंडियन नेवी के द्वारा। आयोजन इसका कब से कब तक चलेगा? तो जनवरी से ये मार्च तक यानी कि तीन महीने की अवधि तक यह आयोजित किया जाएगा। याद रखेंगे अभ्यास का नाम क्या है? तो ट्रोपेक्स अभ्यास है और ये दो साल में एक बार आयोजित होता है, जिसे कौन करता है? Indian navy. इसका जो उद्देश्य है वो नौसेना की युद्ध तत्परता का परीक्षण करना तथा समुद्री क्षेत्र में राष्ट्रीय हितों की रक्षा करना और हिंद महासागर क्षेत्र में स्थिरता और शांति को बढ़ावा देना है। समुद्री निगरानी का जो पहला अभ्यास था वो जनवरी 2019 में आयोजित हुआ था। अगला सवाल है कि वर्ष 2022 के लिए सबसे प्रतिष्ठित वैज्ञानिक सम्मान इंडियन अचीवर्स अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है आर विष्णु प्रसाद, जिन्हें सम्मानित किसने किया है? तो खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 21 परमवीर चक्र पुरस्कार विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के 21 द्वीप 21 द्वीपों का नामांकन किसने किया है? ये पूछा जा सकता है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, ये जो नामांकन है ना, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। पीएम मोदी जी ने 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 126वीं जयंती के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम पराक्रम दिवस के पुण्य अवसर पर 21 परमवीर चक्र पुरस्कार विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के 21 द्वीपों का नामांकन किया। प्रधानमंत्री ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप पर बनने वाले नेताजी को समर्पित राष्ट्रीय स्मारक के मॉडल का भी अनावरण किया। नेताजी के बलिदानों का सम्मान करने के लिए 2018 में रॉस द्वीप समूह का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया। अगला सवाल है कि किस राज्य के अस्का पुलिस थाने को नंबर वन पुलिस थाने के रूप में पुरस्कृत किया गया है? तो फ्रेंड्स, ये जो पुलिस थाना है ये आता है उड़ीसा राज्य में। कहाँ पर आता है? तो याद रखेंगे उड़ीसा में आता है। राष्ट्रीय कृषि विज्ञान परिसर यानी कि नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में सम्मानित किया गया। जिला कौन सा है? तो जिला याद रखेंगे गंजम जिला है। कहाँ पर आता है? उड़ीसा राज्य में।
उत्तराखंड के चंपावत जिले के बनवसा थाने को तीसरा सर्वश्रेष्ठ स्थान मिला है। दूसरा किसे मिला है? तो दूसरा उड़ीसा के गंजम जिले के ही गंगापुर पुलिस स्टेशन को दिया गया है। वहीं बात की जाए 2021 में सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन किसे चुना गया था? सरद सदर बाजार पुलिस स्टेशन को। आपको याद रखना है इस बार का। और फ्रेंड्स, ये जो देश भर में पुलिस स्टेशनों को रैंकिंग दी जाती है, ये गृह मंत्रालय द्वारा एक वार्षिक अभ्यास है। अगला सवाल है कि युवा मामले और खेल मंत्रालय ने दिल्ली के बाहर अपनी पहली ओलंपिक सेल की बैठक कहाँ आयोजित की? तो फ्रेंड्स, ये जो बैठक है ना, भुवनेश्वर यानी कि उड़ीसा में आयोजित की गई। आगे डिस्कस कर लेते हैं टारगेट ओलंपियन पोडियम स्कीम के बारे में, जिसे हम शॉर्ट में टॉप्स कहते हैं। इसे ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों के लिए संभावित पदक संभावनाओं की पहचान करने और तैयार करने के उद्देश्य से जुलाई 2014 में राष्ट्रीय खेल विकास कोष के दायरे में तैयार किया गया। यह युवा मामले और खेल मंत्रालय का एक प्रमुख कार्यक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि शुरुआत में मैंने आपसे पूछा था कि जो 26 जनवरी पर कौन मुख्य अतिथि होने वाले हैं, मिस्र के प्रेसिडेंट। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और I hope आप सभी को ये याद हो गया होगा। जो लोग डेली करंट अफेयर की क्लास देखते हैं, ये पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। मिस्र के बारे में भी डिस्कस किया जा चुका है, तो याद रखेंगे आप सभी इसके बारे में, ठीक है। और बाकी जो गणतंत्र दिवस पर अगर आपको फुल वीडियो देखना है तो क्लास आपको चैनल पर मिल जाएगी, तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, नहीं तो फिर से आप सभी के लिए गणतंत्र दिवस पर जो संबंधित प्रश्न है वो हम डिस्कस कर लेंगे अलग से एक टॉपिक। तो डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जी के क्वेश्चन। शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्री परिषद को किस नाम से जाना जाता है? अष्टप्रधान। भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? भारत रत्न। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? तिरुवनंतपुरम में। सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा में है। राष्ट्रीय वायुमंडलीय अनुसंधान प्रयोगशाला त्रिपुरी आंध्र प्रदेश में, तिरुपति सॉरी। मृदु साबुन के नमूने में क्या होता है? पोटेशियम। किस अनुच्छेद में जीवन की रक्षा, व्यक्तित्व स्वतंत्रता का प्रावधान है? आर्टिकल 21 में। भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को। हमारे संविधान में मुख्य रूप से कितने आर्टिकल हैं? तीन सौ पंचानवे। वेल्थ ऑफ नेशन किताब किसने लिखी है? एडम स्मिथ ने। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको देने होंगे कमेंट्स बॉक्स में। निकोशिया किस देश की राजधानी है? अगला सवाल है कि किस राज्य में मतदान प्रतिशत 90 से अधिक करने के लिए चुनाव आयोग ने मिशन नौ सौ उनतीस लॉन्च किया?
संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ था? कुमायूं हिमालय निम्नलिखित नद निम्नलिखित में किन नदियों के बीच स्थित है? तो फ्रेंड्स, इन सभी के जो आंसर हैं वो आपको कमेंट्स बॉक्स में देने हैं और आज का ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और जो दो, दो दिन हमारी करंट अफेयर की क्लास नहीं हुई है उसे हम वीक में ज़रूर कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, थोड़ा फीवर है इसी वजह से क्लास नहीं हो पाई थी, उसके लिए आप सभी से क्षमा चाहती हूँ। बाकी आपकी क्लास डेली कंटिन्यू रहेगी, है ना। और बाकी जो गणतंत्र दिवस पर अलग से क्लास का है तो जो संबंधित प्रश्न होंगे वो हम डिस्कस कर लेंगे एक छोटे से वीडियो में। इसके अलावा जो खेल से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे उसके लिए जल्दी ही मैं आप सभी के लिए एक वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें खेल से संबंधित सभी क्वेश्चन कवर होंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।